यह गाइस बैकोंड वाइस टैक सवाइज एसूस ने फाइली अपना न्यू स्मार्टफोन लोच कर दिया जिसका नाम रखा है एसूस एंफोन इसके बाद करते हैं दोनों स्मार्टफोन के बारे में बैटरी मिलती है और जो एसूस में मिलती है जो एसूस में बात करते है दोनों इस स्मार्टफोन के कैमरा के बारे में जो रेड्मी नोट पिक्सल प्लस पांच मेगा पिक्सल का डूर रियर कैमरा देखने के लिए मिलता है जो एसूस का है उसमें आपको तेरा मेगा पिक्सल प्लस पांच मेगा पिक्सल का डूर रियर कैमरा देखने के लिए मिलता है दोनों स्मार्टफोन में आप पोडरे शोर्स ले सकते हैं और बुके शोर्स भी ले सकते हैं यसके बाद हम बात करते हैं दोनों ही स्मार्टफोन को प्रॉंग यहासाарт देखने के लिए मिलता हैं और दोनों ही screaming आपको इसे असार say में मिलता हूं android वरजे मिलता है नोटोट का 8.1 1.2 नोगन देखने के लिए मिलता है जो अभी तक औरी अप्डेट नहीं आया है बर जल्दी इसमें आपको औरी अप्डेट देखने के लिए मिल जाएगा रेड्मी नोट फाइब प्रो में एमा यूई 9 के 9.5 अप्डेट के साथ इसके बाद हम बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के प्राइज और वेरियंट के साथ आता है एक फॉर जिवी और सिक्टी फॉर जिवी जिसमें आपको जिसकी प्राइज मिलती है फॉर जिवी और सिक उसकी प्राइज होगी तेरह हजार रुपए और जो पंदरह हजार रुपए और जो अभी तक लॉंच नहीं हुआ बट इन्होंने अनॉंस कर दिया है जिसमें आपको 16 प्राइज प्राइज मिलेगा वाकिकी स्पैसिफिकेशन आपको सिमिलर मिलेगी जो इस उसके जैनफो को पूरी तरह से किल कर दिया स्मार्ट फोन कियोंकिि इस की प्राइज को का कफी दंदार है नेकुला। प्रो इसमें आपको MIUI 9 देखने के लिए मिलता है जो Redmi Note 5 Pro में कस्टम रोप देखने के लिए मिलती है जो जो Asus का है उसमें आपको स्टोक एंडोट देखने के लिए मिलता है जो आपको Google के अप्डेट्स देखने के लिए मिलेंगे security patch level भी अप्रूट डेट रहेगा आपका smartphone का इसमें आपको build quality मिलती है वो भी इतनी अच्छी मिलती है Asus के phone में और Redmi Note 5 Pro में भी आपको ठीक ही मिलती है quality आपको दोनों ही smartphone में अच्छी quality मिलती है build quality से दोनों ही smartphone मार नहीं खाते और इसमें आपको sound system मिलता है वो Asus के phone में ज़्यादा अच्छा मिलता है क्योंकि इसमें आपको 5 board के magnet speaker मिलती है और इसमें जो आपको एक box जिसमें आपको इसका रिटेर box होगा उसमें आपको एक cardboard जैसा box मिलेगा जिससे आपको जो Asus का phone से attach करेंगे और जो sound सुनेंगे तो आपको base का जो base होगी वो कम होगी जो आपको sound improvement मिलेगी वो काफी अच्छी मिलेगी और जो Redmi Note 5 Pro में उसका आपको sound ठीक था गे मिल जाता है बट इतना भी अच्छा नहीं मिलता जो Asus के phone में जैसा इन्होंने कहा है कि आपको 5W के speakers देखने के लिए मिलते हैं आपको बता जो कि बहुत अच्छा पैगड़ है इस price में आप असानी से खरीज सकते हो मेरी तरफ से बहुत बड़ा thumbs up है आप असानी से Redmi Note 5 Pro की जगह खरीज सकते हो अगर आपको Redmi Note 5 Pro नहीं मिलता है इस मिलता भी हो तब यह इस उसका ही phone लेना क्योंकि इसमें आपको अच्छी specification मिलती हो प्राइज भी कम मिलती हो 3GV तर 2GV वाला variant भी मिलता है और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपको dedicated float मिलता है स्मार्टफोन में और आपको fingerprint sensor भी मिलता है और face unlock जैसे features मिलते हैं इसका जो हायर वेरियंट है उसमें आपको improved camera भी मिलेगा जो Redmi Note 5 Pro से अच्छा camera होगा जो Redmi Note 5 Pro है उसमें आपको बारा प्लस पांच मेंगा पिक्सल का camera मिलता है और जो यह है इसमें आपको 16 प्लस से पांच मेंगा पिक्सल का camera मिलेगा जो इसका जो वेरियंट होगा जो 64GB वाला वेरियंट है सब्सक्राइब का पहरी जानी है Redmi Note 5 Pro को पूरी तरह से केल कर दिया है कि यार कोई ऐसी कंपनी आई जो Xiaomi का मुकाबला कर सके और जो Redmi के smartphone जो flash sale में मिलते है वो असानी से मिलने शुरू हो जाए ताकि उनके उनको भी पता चले कि यूजर कितने उनके smartphone लेने के लिए तरस रहे हैं बट जो एसुस का phone है इसके लिए आपको सभी के लिए thumbs up है मेरी तरफ से क्योंकि जो कोई और कंपरी नी कर सकी वो एसुस ने करकर दिखा दिया अगर आपको प्रफोर्मेंस आपको ज्यादा ही एक्सपैसिव है इसके कंपरीजन आपको इसमें अच्छी स्पैसिफिकरशन मिलती है और अच्छा पैकेज मिल जाता है आपको एसुस जैनफोन मैक्स प्रो में आपको बता दूँकि जो इसकी स्टार्ट होगी वो थर्ड मही से स्टार्ट होगी आप असानी से जाके खरीश सकते हो फ्लिपकाट पर ठैक्स मेरी वीडियो देखने के लिए अगर आपने वीडियो चैनल को सब्सक्राइब ने के जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए ताकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो देखने के लिए ठैक्स मेरी वीडियो देखने के लिए ठैक्यू